काईस व्ल्कम बाईक तो मैं चानल मैं कूँ की राटे वे किरन एक से पहले मैंने कभी कोई वीडियो नहीं डाला है मैंने कभी कोई वीडियो ही डाली है मैं lounge में पहला काईए आप लोगा नहीं Elite मैं इक रिव्यूड तो तो मैं आज लेकी आई हूँ एक Hair Statener और जिसको मैं यूज करती हूँ और उसको एक साल से मैं यूज कर रही हूँ तो वह काफी अच्छा है और I hope आप लोगों को भी अच्छा लगे तो वह यह वाला Hair Statener है अच्छा है यह वह अच्छा तो तो इसको उपन कर लिया है और यह इस तरह कर दो कि अच्छा करते हैं आज का वीडियो और दिखाती हूँ कि मैं कैसे अपने बालों को इस से आयों करती है और क्याइस करता है यह अपने आपके सामने करके दिखा हूंगी कैसे आयों करती हूं तो इसमें पार्टिश्ण करी बालों कोड़ी कौंग करना बहुत जरूर है इस तहले आप बालों को अच्छी सुल जा ज़ेगा इसके बाद ये बालों में आर्म करिएगा वजह तो मेरे बाल स्टेट ही हैं बट फिर भी में आपको इपर करके दिखाती हूं अब हमें एक पार्टिशन को बांद के रखना होगा चाहे हम क्लिप पाने चाहे हम रवबेंट लगा लें बट मेरे पास में यहां रवबेंट है तो मैंने रवबेंट लगा लिया है इससे की वो प्रोब्लम्स नहीं होगी बारवार में रखो और लिक्सर दबने रहेंगे और यह सब भी आप पैसिंग करने करना शुरू करें उससे पहले आप हमेशा हीट का हीट स्प्रेइ आता है इसका यूज ज़रूर करें इस तरी क्या होते कि आपकी बाल होते हैं वो कब तैमेज ह आपकी बात में जो भी हीटिंग स्प्रेय है आप उसका यूज कर सकते हैं अपने इन बालों को फुट हो इस पोर्शन में लेकर प्रेसिंग करना शुरू करें इस और मेरे पास यह क्लिप है और इसको पत करेंगें इसकी है इसकी है इसकी है और मुझे ज्यादा प्रॉब्लम ना हो और अब यह गरम हो चुका है अब मैं इसको गाइज हमीचे दिया लगेगा अपने स्कार्प से और मिस्कीन से तो हड़ी तकियागा अब मैं स्कूल प्रेसिंग करूंगे इसके पाट को अब मैं पीछे से स्टार्ट किया गाइस आगे से नहीं कियाएं हमेशे आप पीछे से कर गयों जो बाट जो आमने पर अब कर चुके हैं उसको भी लेके दुबाला सिक फिर उसको फिलिशिक दे दीजिए अब मैं और बाल लूगी ऐसे खरते हैं अब मैं ने इसके बालो कॉल लिया है और इसको प्रेस करूंगी गाइज पीछे बच्चे के वाज आरोगे प्लीस इंगर करिएगा अब मैं प्रेसिंग उसके बाल जोई वह कंप्रिट हो गया है यांगी मैं प्रेसिंग पूली कर ली यांगी यांगी प्रेसिंग कर्ली आर यांगी इसको बढ कर वीजिए कि distance आम चाहिं किस थाम आया अ है और मेरे नेट जली वाल कि संईफ ज नहीं तर रख नहीं तो जिनeg कंञे कर ली रहते हैं तो में इंक इंक्रों तो यह मेरे नेट जब आवाल करें हैं वो वाले बाल है इस साइट के और यह वाले साइट जो है मैंने प्रेसिंग कर लिया है किस साल से फिनिशिंग आई है इस एक है इस टेटनर की अब मैं इसे करके आप लोगों से मिलती है करें दोनों साइट के बालों को प्रेसिंग कर लिया है और आप देखेंगे जिसींग कैसे आई है अच्छी फिनिशिंग आई है प्लीज मेरे आगा के बालों को दो हो साइट करियेगा क्योंकि यह थोड़ से बेबी है रहे तो यह जब परिसिंग करते हैं उनको तो तो फिर खड़े से हो जाते हैं तो बहुत लगते हैं लेकिन क्या करते हैं गाइस अब मैं आपने का वर्थ भी देख लिया है अब इसकी फीचर्स देख लेते हैं अम लोग तो यह आपको रेड कलर में मिलेगा और कलर में होते होंगे अब मैं राइट कलम मुझे मिलना थाई है अब तरह की बटन है इसमें जो कि आप अगर आप temperature बढ़ना चाते हो तो आप उससे बढ़कते हो और अगर कम करना चाते हो तो भी कम कर सकते हो और नीचे जो है इसको मैं आपको यह उसको राक करने का और इसको अपन गूब जाए और यह आगर मैं इसको मिला कर नहीं तो मैं इसको यह बहुत लूब those और इसकी जो तार है जो वाइर है घुते दे रहे हैं तो आप केंश्में इसको लगा को कर सकते हैं और temperature control भी है scanner और digital इसमें दिखायाता और digital से यह प्रचा जाता है कि आप कितने temperature पे अपनी बालों को आइन कर रहे हो तो यह प्लास पॉइंटर उसका लुक भी काफी अच्छा है और इसमें देखी काफी अच्छा लुक लगता है इसका और यह पकड़ने में काफी ब्रॉड ज्यादा छोटा नहीं है और गरम भी ज्यादा लगता नहीं है आप क्राम से इसको पकड़के कसती जैसे आप मुझे देखा और जैसे मैंने किया था तो यह overall काफी अच्छा लगा मुझे तो मैं इसे लिए आपको recommend करूंगी कि आप स्कुल पर try ज़रूर करें अगर आप स at least two days stay रहेगा ही अगर आप अपने बालों पर कोई भी water नहीं लगाते हो तो आपके बालों पर stay रहेगा तो guys I hope आपको यह video अच्छी लगी हो helpful लगी हो और अगर helpful लगी है तो please मैं चैनल subscribe करिएगा, share करिएगा, like करेगा दोस्तों और मिलती हो मैं अपनी next वीडियो में आ ऑ्टोस्ते हो Damn